दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं भारत की एक महान जाती कोली जाती के इतिहास के बारे में कोली जाती जिने हम महावर, माहोर, कोली है वा आदि कई सारे नामों से जानते हैं इतिहास कारों के अनुसार कोली जाती की उत्पती कोली वन्स से मानी जाती है कोले वन्स के महान राजा मानधाता जिन्होंने पूरी पृत्वी पर राज किया कोली जाती से संबंध रखते थे राजा दसरत मानधाता की पच्चिसवी पीडी थे अर्थार्थ भगवान राम भी एक्स्वा को कोले वन्स से संबंध रखते थे यही नही मुंबई का नाम बंबई भी कोले वन्स की देवी बुंबा देवी के नाम से पढ़ा था बाद में कोले वन्स कई जातियों में बढ़ गया जिनमें कोली, कोरी, राज़पूत वा आधी कई सारी जातिया कोली मुख्यते गुजरात, माराष्ट, राजिस्तान वा उत्रपरदेस में पाए जाते हैं गुजरात के कोली जमीदारों का मुख्य कारे खेती बाड़ी था कई लेखोकों के गनुसार पंदरवी सताबदी में कई कोली गुजरात वर माराष्ट में चोरी वर लूट पाट किया करते थे इसलिए वहां के राजाओं ने कोली जाती को बदमाज जाती गोशित कर दिया था कोली हमेशा से ही गलत चीजों का विरोध करते थे इसलिए सेना में मुखे रूप से कोली जाती के लोगों को लिया जाता था जब सरवपरतम गुजरात पर मुगलों ने आकरमन किया था तब कोली जाती के वीर जमिदार लाल कोली ने अपनी छोटी सेना लेकर मुगलों से जा बिड़े बतकिसमती से वे युद्ध हार गे इसके बाद मुगलों ने कोली जाती के लोगों में डर्द पैदा करने के लिए लाल कोली का सिर काट कर एहम्दबाद के दर्वाजे पर लटका दिया ऐसे थे महान कोली जाती के योद्धा कई किताबों में लिखा है कि अंग्रेज भी कोली जाती से डरते थे इसलिए बीस भी सताबदी में अंग्रेजी हुकूमत ने हीने खूनी जाती गोसित कर दिया इतिहास कारों के अनुसार कोली जाती जन्म से ही शत्रिय राजबूत है वह उनके पास कई सारी जाइवदारे वर राजबाट था लेकिन समय के साथ साथ उनके राजबाट खतम हो गए और वे अनुसुस जाती वह पिछडे वर्ग में सामिल होते चले गए और आज भी राजस्तान वह कई राज्यों में इन्हें नीच वह अचुद जाती के रूप में देखा जाता है कोली जाती में कई महापुरूसों वह वीरों ने जन्म लिया है जैसे महराज सिवाजी, कानाजी आप्टे, जलकारी बाई, तानाजी मालसरे, यस्वंत राम मुकुंदे, भारती शिमाल, राजेश चुडासमा, प्राजक्ता गोलिवा, भारत के राष्टपती रामनात कोविंध तो दोस्तों यह था कोली जाती का महान इतिहास